नवस्कत दूस्तों उक्ते हुए सूरज को देखना सभी को अच्छा लगता है उस वक्त सूरज बहुत ही अकर्षित लगता है जातर लोग अपने दिन की सुराज सुर्योते के साथ ही करते हैं लेकिन क्या आपको पता है कि भारत में सबसे पहले सूरज कों से राज में निकलता है या फिर भारत के किस राज में सुर्यास सबसे पहले होता है भारत में सबसे पहले सुर्यास कहा होता है भारत के किस राज में सुर्यास सबसे पीछे होता है ऐसे कई सारे सवालों के जवाब इस वीडियो में मिलने वाले हैं तो चले जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से की भारत में सबसे पहले सूरज कौन से राज में निकलता है और इसके पीछे की वज़े क्या है भारत में अउनांचल परदेश में सबसे पहले सुर्योत होता है इसी वज़े से इस राज का नाम उक्ते हुए सुर्ज के नाम पर रखा गया है इसी वज़े से अउनांचल परदेश को उक्ते हुए सुर्ज की भूमी भी कहा जाता है अउनाचल यानी अरुन यानी की सूरज और चल यानी की उदे होना इस तरह से अउन्राँचल नाम रखा गया है अउनाचन प्रदेस में मजूद डोंग वैली की दिवांगाटी भारत में मजूद एक मातर ऐसी जगा है जहां पर दिन और रात का समय भारत के अनराजों से अलग है दिवांगाटी चाइना और बर्मा की बार्डर पर इस्तित है जो भारत का ही एक भाग है यहां पर भारत के अने अस्थानों के तुनला में करीब धाई घंटे पहले ही सूरज निकलता है यहाँ पर सुबह चार बजे ही सुर्यदय होता है इसी वज़े से सूरज की इस पहली क्रियर को देखने के लिए लाखों की संख्या में लोग हर साल दिवांगाटी आते हैं यह घाटी समुद्ध तट से करीब 2655 मीटर की उचाई पर मजूद है अगर बात करें भारत की राधानी के समय की तो जब दिल्ली में साम में चार बसता है तब अवरांचर प्रदेश की दिवांगाटी में सूरज अस्त हो गया होता है यानि की रात हो जाती है इस बात से आपको पता चल सकता है कि भारत के बाके हिस्सों से यह अस्थान का दिन और रात का चक्कर काफी अलग है इससे एक और सवाल का जबाब भी आपको मिलेगा कि भारत में सबसे पहले सूरज कहां डूपता है या फिर भारत में सबसे पहले सूर्यास्थ कहां होता है सबसे पहले इसके बारे में सन 1999 में पता चला था कि अन्वांचल में इस्थित दिवांगाटी में सबसे पहले सूरज निकलता है और इसके बाद पुरी दुनिया के लोग भारत की इस जगह पर सुरियोदय का लुप्त उठाने के लिए आने लगे जैसे कि हमने आपको पताया कि किस राज में सबसे पहले सुरियोदय होता है ठीक उसी तरह भारत का एक और राज भी है जहांपर सबसे बाद में सुरियास्त होता है यानि कि जब बाकी के सभी राज्य अंधेरे में आ जाते हैं उसके कुछ मिन्टों के बाद इस राज्य में अंधेरा होता है भारत के गुजरात राज्य में इस्थित गुहार मोती जो भारत का सबसे आखरी पस्रिम छोर है वहाँ पर सूरज सबसे आखिर में अस्त होता है समर के टाइम पर गुजरात में साम के साथ बज़ कर तीस मिनट के बाद सूरज अस्त होता है वही भारत के जातर राज्य में इस वक्त अंधेरा हो चुका होता है ऐसा इसलिए होता है क्योंकि सूरजपुर में उद्य होता है और पस्सी में अस्त होता है क्योंकि गुजरात भी पस्सी में है इसी वज़े से सबसे आखिर में सूरज यहां पर अस्त होता है दोस्तों उमीद है कि हमारे द्वारा दीगे जनकारी आपको अच्छे लगे होगी अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करेगा चैनल को सब्सक्राइब करेगा और दोस्तों साथ सेयर करना ना भूलेगा मिलते हैं अगले वडियो में धन्यवाद